नमस्ते जी मैं बताइए कि मेरा प्रशन यह है कि जब हम किसी प्रेश्निका उत्तर giaथ करते हैं तो वह हमें अच्छी तरह से याद हो होता है एक आपका शुब नाम क्या तुहान सहेगल पड़ते कहां है लकॉन इंटरनेशनल स्कूल यह सवाल पहले किसी को पूछा है नहीं सर्दने पूजा मंभी पूछा नहीं सर टीचर को पूछा नहीं सर लो बड़े कमाल के हो यार मैं ही मिला गया तुम्हें लेकिन आपका सवाल मैं समझता हूँ जादा तर विद्ध्यार्थों के मन में रहता है जब मैं भी तुम्हारी तरह पड़ता साना तो ये बात तो मन में रहती थी कियार पतानी क्यों याद नहीं आ रहा है देखिए परिक्षा हॉल में जाते समय आपको अपने मन को बिल्कु शांत करके जाना चाहिए मैं अभी इवी स्क्रीन पर आपको देख रहा हूँ इतना शांत आपका चहरा है इतने विश्वास के साथ आप बैटे हैं मुस्कराते भी है ये ये जो अवस्था है ना एक्जामेनेशन में जाए ना तब भी ऐसा ही रही आपको कभी नहीं बूल कि जैसे ही आप क्वेस्टेन पर देखेंगे कुछ देर के लिए सब कुछ भूल जाएंगे इसका सबसे अच्छा उपाई यही है कि आपको अपनी सारी टेंशन परिक्षा हॉल के भार छोड़ कर जाना चाहिए और आपको ये भी सोचना चाहिए कि जितनी तयारी आपको कर अपने कर ली है अब आपका फोकस प्रस्टों के अच्छे से उत्तर देने में होना चाहिए आप इस बात से भी नहीं गवराईए कि कुछ नया आ गया तो क्या होगा कुछ ऐसा आ गया जो आपने पढ़ाई नहीं है तो क्या होगा और मैं सभी को कहूंगा परिक्षा के तन को कम करने के लिए बिना टेंशन लिए परिक्षा देने के लिए बहुत सारी एक्टिविटीग pops बहुत सारे उपाई है ौक्ति आपको एक्जांब वर्येरो बुक में दिये गए है और अभी भी एक्जांब बढ़ यर भुक को driven झालके नए इडिशनिस मैं जो पूरोना में थोड़ा समय मिल गौए तो मैंने इसको थोड़ा इंप्रुमेंट Damnर इंप्रुमेंट भी किया है इसमें बच्चों की लिए ही मंत्र नहीं है वल्कि मैंने परेंट्स के लिए भी काफी कुछ लिखा है कई साही अपने मित्रों के साथ शेर भी कर सकते हैं और मुझे विश्वास है थोड़ा सा प्रयास कीजिए मन में से निगल जाएगा और आपको पका फैदा होगा और आपके साथ ही और मैं आपसे चाहूंगा कि आपको जब भी फायदा हो तो मुझे लिख कर के दीजिए एक्जाम वा यहाँ मुझे झिया से वा शावज है निए हैं कि Så